हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं Dr. Uma Shree, आप सबका बहुत स्वागत और अभिनंदन करती हूं। आज मैं आपको बता रही हूं स्त्रियों की कुछ ऐसी गलतियों के बारे में जिसकी वजह से उनके पति की आयु क्षय होती है, पति की आयु पर बुरा प्रभाव पड़ता है। तो आइए जानते हैं वो बातें कौन सी हैं और इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य ही यही है कि उन बहनों को ये जानकारी मिल सके जिन्हें नहीं पता, जाने अनजाने वो ऐसी गलती करती हैं जिसका सीधा सीधा प्रभाव उनके पति की आयु पर पड़ता है। और ये बातें एक्चुअली बहुत से लोगों में हमने देखी है, बहुत से घरों में घटती हैं ऐसी बातें और बहुत से लोगों को भोगते हुए भी देखा है। औरतें ये सोचती हैं कि मांग का जो सिंदूर है उसको भर लिया तो सुहाग की लंबी आयु हो जाएगी। नहीं बहनों, हमने प्रैक्टिकली अध्ययन करके बहुत सी जगहों पर ये चीज़ देखी है कि सिर्फ सिंदूर लगाने से ही पति की आयु लंबी नहीं होती, इसके लिए और भी बहुत सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। बहुत ही महत्व की होती हैं ये बातें जिन्हें प्राय इग्नोर कर देती हैं कुछ बहनें। तो आइए जानते हैं वो बातें कौन सी है। मैं हूँ Dr. Uma Shree, आपकी अपनी बहन, आपकी अपनी ज्योतिषी, और आपको बहुत प्यार करती हूँ और इसीलिए आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाती हूँ जो आपके जीवन को खुशहाल बना सके। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर किया कीजिए। यदि आप आज पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो आइए जानते हैं वो बातें कौन सी हैं। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात, पीरियड्स में जो महिला होती है उसके हाथ का बना हुआ खाना यदि पति खाता है तो उसकी आयु क्षय होती है। ये बात बड़े बूढ़ों ने बताई है, बहुत ही प्रामाणिक है ये बात, बहुत से ज्ञान के आधार पर बताई गई है। अब इसका हमने प्रैक्टिकली जो अध्ययन किया और उसमें हमने पाया कि कई कई जगह आयु तो क्षय नहीं होती है, लेकिन कई जगह पर पति का स्वभाव बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। इतना ख़राब हो जाता है कि वो तांडव करने लगता है घर में, क्रोधी स्वभाव का हो जाता है, गलत ट्रैक पर चल जाता है। तो इसलिए पीरियड्स में जहाँ तक हो सके खाना पति को अपने हाथों से बनाकर ना खिलाएं। अब कुछ बहनें ये कटाक्ष ज़रूर करेंगी जिनके घर में उनके अलावा कोई नहीं है, तो मैं उनको यही बोलूँगी कि कुछ ऐसी व्यवस्था आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि मेरा काम था आपको जानकारी देना। अब मेरा विनम्र निवेदन है कि रास्ता आप स्वयं निकालें। दूसरी और बहुत ज़्यादा जो खासम खास चीज़ है वो बहुत ही ज़्यादा काम की है। इसको अक्सर औरतें नहीं समझती हैं, नहीं ही समझती हैं। जिस घर में ईशान कोण में महिलाएं बहुत गंदगी रखती हैं, साफ़ सफाई नहीं रखती, झाड़ू वहाँ रख दी, पोछा वहीं लटका दिया, कचरे का ढेर वहीं लगा दिया, वहाँ भी घर के पुरुषों पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है और उनका स्वास्थ्य बुरी तरह से प्रभावित होता है। कई बार तो हमने एक्सीडेंटल डेथ भी देखी है ऐसे घरों में जहाँ पर ईशान कोण में सीढ़ियाँ थी या ईशान कोण में अन्य वास्तु दोष थे। तो इसको भी दूर करने का प्रयास करें। और कोई दो वास्तु दोष स्त्रियों के हाथ की बात नहीं है, लेकिन साफ़ सफाई तो है ना स्त्रियों के हाथ की बात। तो साफ़ सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान ईशान कोण में स्त्रियों को रखना चाहिए।
सबसे खासम खास बात, वो बात यह है कि ऐसी सुहागिन स्त्री जो दरिद्र है, ऐसी सुहागिन स्त्री जो बहुत पतिव्रता है, लेकिन वो उतनी संपन्नता का प्रदर्शन नहीं कर पाती जितनी कोई अन्य स्त्री करती है। तो किसी भी सुहागन सधवा स्त्री का अपमान करने से स्वयं के पति की आयु क्षय होती है। तो इसलिए भूल कर भी किसी पतिव्रता स्त्री का अपमान जाने अनजाने ना करें, कभी ना करें। अपने आप को उससे बहुत ऊंचा ना समझें। वो भी सुहागन, आप भी सुहागन, वो गरीब, आप अमीर। तो आपने अगर उसका मजाक बना दिया, आपसे मतलब कोई भी, एनीबॉडी, कोई भी अगर उस स्त्री का, सुहागन स्त्री का श्राप लग जाता है तो वो बहुत बड़ा कष्ट पैदा करता है। तो ये बहुत ख़ास बात मैंने आज आपको बताई। इन तीन बातों का स्त्रियों को हमेशा ध्यान रखना चाहिए।